ज़्यादातर Kidney patients को इस बात की कंफ्यूजन बनी रहती है, आखिर उन्हें अपनी डाइट में किस तरह की सब्जियों को शामिल करना चाहिए और कौन सी सब्जियां खाने से दूरी बनानी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वो पांच सब्जियां जिन्हें आप अपनी डाइट में बहुत इजीली शामिल कर सकते हैं। इस लिस्ट में सबसे पहले आती है लौकी की सब्जी। लौकी एक ऐसी सब्जी है जिसे किडनी पेशेंट अपनी डाइट में बहुत इजीली शामिल कर सकते हैं, जिसमें 95% तक पानी पाया जाता है और इसे पचाना बेहद आसान होता है। लिस्ट में दूसरी सब्जी आती है करेला। करेला Kidney patients के लिए बहुत फायदेमंद मानी जाती है। आपको बता दें कि करेले में fibre, calcium, iron और magnesium और anti-inflammatory जैसे खास गुण पाए जाते हैं, जो आपके ब्लड प्रेशर और डायबिटीज के साथ-साथ किडनी की परेशानी को कम करने के लिए भी बहुत फायदेमंद माना जाता है। वहीं अगर अगली सब्जी की बात करें तो किडनी पेशेंट अपनी डाइट में पपीते की सब्जी को भी शामिल कर सकते हैं। आप पपीते का सेवन कर सकते हैं। पपीते में मौजूद न्यूट्रिएंट्स Kidney patients के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं। ये हार्ट, कैंसर और लिवर में होने वाली परेशानियों से बचाए रखने में हेल्प करता है। अगर आप लौकी, करेला और पपीता खा के बोर हो गए हैं तो पत्ता गोभी और गाजर को अपनी डाइट में एक अच्छा ऑप्शन रख सकते हैं। पत्ता गोभी और गाजर खाने से Kidney patients को बहुत फायदा होता है और इसके सेवन से किडनी की परेशानी को आसानी से कम किया जा सकता है। अब हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। नमस्कार।